Vegetarian diet को आमतौर पर नॉन वेजिटेरियन डाइट से हेल्दी माना जाता है, लेकिन सभी मीट खतरे को समान रूप से प्रभावित नहीं करते हैं। रेड मीट और चिकन में ही आयरन की मात्रा ज्यादा होती है। डायबिटीज के मरीजों के लिए खान पान पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है। खासतौर से अगर आप नॉनवेज खाना चाहते हैं तो आपको इसके सही विकल्प के बारे में पता होना चाहिए। डायबिटीज एक विकार है जिसमें रक्त शर्करा का स्तर असामान्य रूप से बढ़ जाता है, क्योंकि व्यक्ति का शरीर पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन हार्मोन का उत्पादन करने में असमर्थ होता है। मधुमेह विकार वाले लोगों को अपनी दैनिक जीवन शैली में स्वस्थ आहार को शामिल करना बेहद जरूरी होता है। इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपको डायबिटीज है तो क्या आप मटन या चिकन का सेवन कर सकते हैं, और यह भी बताएंगे कि इनमें से क्या बेहतर होता है। तो जुड़े रहिए हमारे वीडियो के साथ अंत तक। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। आइए सबसे पहले जानते हैं रेड मीट के बारे में। रेड मीट में सुअर का मांस, बीफ, मटन, बकरी और भेड़ का मांस होता है। इनमें मटन भारत में सबसे ज्यादा पसंद किया जाने वाला रेड मीट है। जब हम मटन कहते हैं तो भारत में इसका मतलब बकरी का मांस होता है, भेड़ का नहीं। रेड मीट लोगों द्वारा पसंद किया जाता है क्योंकि यह पोषक तत्वों का भंडार होता है, जैसे लोहा, zinc, phosphorus, riboflavin, thiamine, vitamin B twelve. Red meat का सेवन मधुमेह और हृदय रोगों से जुड़ा हुआ है क्योंकि इसमें मौजूद सैचुरेटेड फैट कार्डियोवास्कुलर बीमारियों का कारण बन सकता है। रेड मीट में सोडियम और नाइट्रेट इंसुलिन प्रतिरोध और टाइप टू मधुमेह का कारण बनते हैं। यह इन्फ्लेमेशन का कारण बनता है जो कुछ प्रकार के कैंसरों को जन्म दे सकता है। हालांकि मटन के मामले में यह जोखिम कम हो सकता है। क्या डायबिटीज वाले लोग मटन खा सकते हैं? एक शोध के दौरान पता चला है कि बकरी के मांस में वास्तव में अधिक पोषक तत्व हो सकते हैं और यह पोल्ट्री की तुलना में ज्यादा स्वास्थ्यवर्धक है। बकरी के मांस को अन्य रेड मीट की तुलना में बेहतर विकल्प माना जाता है। इसमें सोडियम की तुलना में अधिक पोटेशियम है और इसलिए मधुमेह और उच्च रक्तचाप वाले लोगों के लिए यह एक बेहतर विकल्प हो सकता है। परंतु यदि आपको डायबिटीज है तो आप किसी भी तरीके के मटन या चिकन को खाने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें। आइए अब जानते हैं कि क्या डायबिटीज के मरीज चिकन खा सकते हैं। चिकन मधुमेह की बीमारी वाले लोगों के लिए एक बढ़िया विकल्प है क्योंकि चिकन प्रोटीन का एक उच्च स्रोत है और इसमें वसा की मात्रा बहुत कम होती है। यदि हम चिकन को हेल्दी तरीके से पकाते हैं तो चिकन मधुमेह विकार वाले लोगों के लिए एक स्वस्थ विकल्प बन सकता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स का कम मूल्य होता है, इसलिए हमारे शरीर में रक्त शर्करा का स्तर कभी नहीं बढ़ेगा। चिकन प्रोटीन से भरपूर और वसा में कम होता है और आयरन, कैल्शियम और फास्फोरस जैसे खनिज और विटामिन बी, ए और डी जैसे विटामिनों से भरपूर होता है। आइए अब जानते हैं डायबिटीज में मटन या चिकन क्या बेहतर है। जैसा कि आप समझ ही गए होंगे कि मटन मूल रूप से रेड मीट है जो डायबिटीज के मरीजों के लिए स्वास्थ्यवर्धक नहीं है, मगर फिर भी आप मॉडरेशन में इसे खा सकते हैं। बात रही चिकन की तो इसके साथ ऐसी कोई समस्या नहीं है।
इसका मतलब है कि आप चिकन बेफिक्र होकर खा सकते हैं और मटन को कम ही खाएं, मगर याद रहे कि दोनों हेल्दी तरह से ही पकाकर खाएं। दोस्तों, वहीं एक नए हुए शोध में पता चलता है कि रेड मीट और चिकन का सेवन करने से डायबिटीज का खतरा बहुत बढ़ सकता है। रेड मीट और चिकन से जुड़ा डायबिटीज का खतरा फिश डाइट से रिप्लेस करने से कम हो सकता है। डायबिटीज पेशेंट के लिए कैलोरी काउंट रखना बहुत जरूरी होता है। आप दिन भर में कितनी कैलोरी ले रहे हैं इस पर ध्यान देना जरूरी है। साथ ही फाइबर डाइट भी डायबिटिक पेशेंट के लिए अहम रोल अदा करती है। दरअसल रेड मीट और चिकन में फैट इंटेक बहुत ज्यादा होता है, इससे कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ता है। ऐसे में रेड मीट और चिकन डायबिटीज पेशेंट के लिए अच्छा नहीं माना जाता है, इसलिए हो सकता है डायबिटीज का खतरा। चिकन और रेड मीट से होने वाले डायबिटीज के खतरे की बात करें तो यह बिल्कुल सही है, क्योंकि यह हाई कैलोरी फूड है। साथ ही सैचुरेटेड फैट फूड होने की वजह से इसमें कोलेस्ट्रॉल भी हाई होता है। चिकन और रेड मीट के अधिक सेवन से डायबिटीज के अलावा गाउट की समस्या होने का खतरा भी बहुत बढ़ जाता है। साथ ही यूरिक एसिड बढ़ने का खतरा भी रहता है। ऐसे में यह रिसर्च बिल्कुल सही है। अगर आप एक्टिव नहीं रहते हैं तो आपको ये बीमारियां भी हो सकती हैं। अगर आप रोजाना हाई कैलोरी डाइट लेते हैं और फिजिकल एक्टिविटी बहुत कम करते हैं तो आपको कई बीमारियां होने का खतरा रहेगा। लेकिन अगर आप हैवी वर्कआउट करते हैं तो हाई कैलोरी आसानी से बर्न हो जाती है। ऐसे में बहुत ज्यादा चिकन खाने और रेड मीट खाने से diabetes, high cholesterol, gout, uric acid की समस्या होना आम बात है। अगर नॉनवेज के साथ अल्कोहल लेते हैं तो यह समस्या और भी गंभीर हो सकती है। जिन लोगों की फैमिली हिस्ट्री में किसी को डायबिटीज या कोलेस्ट्रॉल है तो उन्हें हाई कैलोरी डाइट लेने से बीमारियों के होने का खतरा और भी अधिक बढ़ सकता है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।